हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारी scienceclasses में। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक IUPAC। इसका मतलब क्या होता है? International union of pure and applied chemistry. मतलब क्या है इसका कि जो शुद्ध केमिस्ट्री या रसायन है और उनके जो कंपोनेंट हैं, सब कंपोनेंट कंपाउंड, उनके बारे में एक इंटरनेशनल संगठन बनाया गया और फिर उनके क्या किए गए, नेमिंग की गई। तो ये बेसिकली IUPAC क्या है? Naming of the carbonic compound. Basically hydrocarbon या ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के लिए हम यूज करते हैं क्या, IUPAC सिस्टम। ठीक है, IUPAC सिस्टम भी कुछ लोग इसको प्रोनाउंस करते हैं। ये सिस्टम आया क्यों नेचर में? इससे पहले कंपाउंड थे, बहुत सारे कंपाउंड खोजे जा चुके थे, उनके अलग-अलग रीजन में अलग-अलग नाम से उनको जानते थे। जैसे एक हमारे पास है एच सी ओ ओ एच, ये कंपाउंड है, इसको बोलते हैं हम फॉर्मिक एसिड, इसको फॉर्मिक एसिड बोलते हैं। ये बेसिकली पाया कहाँ गया? आंट में पाया जाता है। रेड कलर की जो आंट होती है, रेड एंट यानी कि लाल चींटी, लाल चींटी देखी होगी, पेड़ों पे मिलती है, आम के पेड़ों पे ज़्यादातर गर्मी के सीजन में। अगर आप लोगों में से कोई गांव में रहने वाले होंगे तो अच्छे से इसको देखा होगा, जानते होंगे क्या होती है। जब ये काट लेती है बॉडी में तो काफ़ी जलन होती है, तो इसको एंट से इसको अराइज किया जाता है या निकाला जाता है, इसलिए इसका नाम रखा गया क्या, रेड एंट से पाया गया। और रेड एंट, एंट को क्या बोलते हैं हम, फॉर्मिका। ये ग्रीक वर्ड में एंट को क्या बोला जाता है, फॉर्मिका। तो इसके जो लोकेशन थी इस एंट के नाम पे जिससे ये पाया गया, उसके सोर्स के हिसाब से इसका नाम रख दिया गया। ऐसे ही citric acid, citric acid, citric acid भी क्या है, सिट्रिक एसिड पाया गया सिट्रस फ्रूट में, एक तो इसको नाम दे दिया गया क्या, सिट्रस एसिड, क्योंकि ये पाया गया कहां पे, सिट्रस फ्रूट में। ठीक है, ऐसे ही विनेगर, हम बात करते हैं किसकी, विनेगर की। इसको बोलते हैं हम क्या, सिरका हिंदी भाषा में बोलते हैं। जैसे हम अपनी लोकेलिटी में इसको क्या बोलते हैं, सिरका। अलग लोकेशंस पे इनको क्या बोलते हैं, विनेगर बोलते हैं। तो इस तरह के कंपाउंड्स देखने को मिले कि जो कंपाउंड, ये सारे के सारे जो नाम हैं इनको हम क्या बोलते हैं, इनके कॉमन नेम बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, कॉमन नेम।
इनको कॉमन नेम के साथ जाना जाता है क्योंकि ये अलग-अलग लोकेलिटी में अलग-अलग होते हैं। कॉमन नेम को एक और नाम से जाना जाता है, क्या बोलते हैं हम इसको? Trivial naming system. Trivial naming system का क्या मतलब है कि प्राचीन सभ्यता के हिसाब से जो नाम रखे गए थे पुराने जमाने में, उसी नाम से हम इनको जानते हैं। तो ये सब क्या हो जाते हैं? ट्रिवियल नेमिंग या कॉमन नेमिंग। अब होता क्या है, जैसे हम कुछ लोग विनेगर जानते होंगे, कुछ लोग इसको सिरका जानते होंगे, कुछ लोग इसको एसिटिक एसिड के नाम से भी जानते होंगे। एसिटिक एसिड इसका ट्रिवियल या कॉमन नेम है। लेकिन अब अलग लोकेशन पे, जैसे अब आपको पता है क्या विनेगर नाम है, अगली जगह पे गए आपको नहीं पता है कि लोग इसको सिरका कहते हैं, तो क्या होगा, आप पहचान नहीं पाएँगे कंपाउंड, या आपको कंपाउंड की उसकी ज़रूरत है तो आपको वो नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए एक संगठन बनाया गया जिसके अंतर्गत कहा गया कि हम सारे कार्बनिक कंपाउंड्स को जो नेचर में पाए जाते हैं उनको एक ऐसे नेमिंग सिस्टम के थ्रू अरेंज कर देते हैं जिसमें हम इन सभी के सभी जितने भी कंपाउंड हैं उनको एक पर्टिकुलर नाम दे देंगे जिसको इंटरनेशनल नेम के नाम से जाना जाएगा, और फिर उनको हर जगह उसी नाम से आप पाएँगे। जैसे अभी हम बात कर रहे थे विनेगर की, तो विनेगर क्या होता है कंपाउंड, यह होता है C H three C O O H, यानी कि ये क्या है, एसिटिक एसिड, यानी कि विनेगर। क्या बोलते हैं इसको, एसिटिक एसिड। एसिटिक एसिड या इसको बोलते हैं विनेगर, या हिंदी में बोलते हैं इसको सिरका। अगर इसके हम बात करें IUPAC नेमिंग की, तो यहाँ पे देखो वन और टू, दो नंबर कार्बन होता है, इसलिए इसका नाम हो जाता है ईथेन। क्या नाम हो जाता है, और प्लस में इसके पास कौन सा ग्रुप है, कार्बोक्सिलिक एसिड, इसके साथ लगाते हैं हम ओइक एसिड। ये नियम कैसे लगाते हैं अभी हम पढ़ने वाले हैं। इसका नाम होता है इथेनोइक एसिड, ये इसका IUPAC नेम हो जाता है। अब चाहे हम इंडिया में हो या किसी दूसरी कंट्री में, रोम, ऑस्ट्रेलिया, इजिप्ट, जहां पे भी जाएं, अगर हम इथेनोइक एसिड के नाम से इसको बुलाएंगे तो वहां पे हमें ये आसानी से मिल जाएगा। तो ये जो सिस्टम थे पुराने सिस्टम, इनको रिप्लेस करने के लिए ये सिस्टम बनाया गया। अब कुछ पढ़ते हैं इनके कायदे या नियम। अब जैसे नियम बने हैं तो उनके कुछ नाम रखने के कायदे भी होंगे। ऐसा तो है नहीं कि कोई एलिमेंट ढूंढा और जैसे मर्जी वैसा इंटरनेशनल यूनियन का कोई ऑफिसर है, अधिकारी है, जो नाम चाहा वो आराम से रख दिया या अपने नाम पे रख लिया, ऐसा नहीं होता है। इसके लिए एक रूल बना हुआ है। आइए पढ़ते हैं रूल्स के बारे में। बात करते हैं कुछ रूल्स के बारे में जो IUPAC से रिलेटेड रूल्स बने हुए हैं। इसमें हमारे पास सबसे पहला जो रूल है वो क्या है, इसमें हमें आइडेंटिफाई करना होता है। जब भी कोई कंपाउंड लिखा हुआ है तो उसमें सबसे पहले क्या करना होता है, आइडेंटिफाई करना होता है लॉन्गेस्ट कार्बन रूट चेन, मतलब कार्बन की सबसे लंबी चेन हमें पता लगानी होती है। सबसे पहला काम IUPAC करने का यही होता है कि हम सबसे पहले क्या करते हैं, लॉन्गेस्ट कार्बन की रूट ढूंढ लेते हैं। फिर लॉन्गेस्ट कार्बन की रूट की अगर बात करें तो कैसे, जैसे हमारे पास एक कार्बन है ऐसे, तो एक दो तीन चार पाँच छः, ये तो सिंपल सा पता लग गया, दिख रहा है ना साफ साफ, छह कार्बन की चेन है। अगर इसी कार्बन में कुछ नंबर्स और बढ़ा दें, अब कार्बन नंबर तो थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा हो गया होगा। अगर गिनती करोगे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात कार्बन ये हो गए। अगर इधर से गिनती करो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इस पे तो आठ कार्बन हो गए। अगर गिनती इधर से करो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात पे रुक गया। यहां से चाहे इधर जाओ चाहे इधर जाओ। अगर यहां से गिनती करो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, अब आठ इधर से भी बन रहा है सबसे लंबा चेन, आठ सबसे लंबा इधर भी बन रहा है। तो अब हमारे पास जो ऑप्शन हो गए आठ आठ के, अभी हम क्या करेंगे, लॉन्गेस्ट चेन हमारे पास कौन सी हो जाएगी, ये जो आपका डिब्बा है इसको हम क्या कर देंगे, रूट चेन में मिला देंगे। रूट चेन कोई जरूरी नहीं है कि सीधी हो, रूट चेन आपकी इस तरह से भी बन सकती है। इस तरह से अगर हम बात करें तो एक रूट चेन ये भी बन सकती थी, तो ये यहां से होके इधर की तरफ एक रूट चेन बनाई जा सकती है, एक रूट चेन इधर से बनाई जा सकती है। तो अब हमने सबसे पहले क्या काम कर लिया, आइडेंटिफाई कर लिया कि लॉन्गेस्ट रूट चेन कौन है। एक ये हो गई आठ कार्बन की, एक ये हो गई आठ कार्बन की, और ये कार्बन है इधर वाली रूट चेन। तो दो रूट चेन हमारे पास क्या हो गई, आठ नंबर कार्बन की हो गई। अगर यही यहाँ पे एक कार्बन अटैच होता इस जगह पे, तो ये चेन क्या हो जाती, सबसे लंबी नौ कार्बन की चेन हो जाती, और हम इसी चेन को क्या है मेजर कर लेते, ठीक है। लेकिन अभी हमारे पास कैसी आ गई थी, दोनों रूट चेन बराबर आ गई थी। तो जब दोनों रूट चेन बराबर आ जाएंगी तो पहला नियम तो हमारा क्या है, लॉन्गेस्ट कार्बन रूट चेन पता लगाना, वो हमने पता लगा लिया। अब इसके बाद अगर रूट चेन बराबर हो गई तो उस केस में हम दूसरे नियम पे पहुंचते हैं। दूसरा जो रूल है वो क्या कहता है हमारा कि जो नियरेस्ट नियरेस्ट एल्किल ग्रुप। ऐसे याद कर लेना कि यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं हम, नियरेस्ट एल्काइल या एल्किल ग्रुप प्रोनाउंस करते हैं इसको। सबसे नियरेस्ट मतलब करीब में, जैसे यहाँ से अगर हम गिनती करें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो ये हो गई नौ कार्बन की, लेकिन अभी तो आठ थी, तो आठ कार्बन पे यहाँ पे आया हमारे पास क्या, छः नंबर कार्बन और सात नंबर, सात नंबर पे एक मिथाइल ग्रुप, और यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप क्या थे, एक पूरा का पूरा क्या है, तो एक दो तीन चार पांच नियोपेंटेन जुड़ा हुआ है ना, साफ साफ पिछले वीडियो में बताया था। तो ये नियोपेंटेन यहाँ पे बना हुआ है। तो इसके हिसाब से अगर जाएंगे तो एक दो तीन चार, यहाँ पे एक दो, फिर ये चार ब्यूटेन और फिर एक फंक्शनल ग्रुप इधर। अगर ये कार्बन रूट चेन लेके जाएंगे तो यहाँ पे कई सारे डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप्स हमें नजर आएंगे। तो हम सबसे पहले देखेंगे यहाँ पे नंबरिंग वन टू, दो नंबर पे यहाँ पे आ रहा है, यहाँ से काउंटिंग करेंगे वन टू थ्री, यहाँ पे तीसरे नंबर पे आ रहा है, तो हम किधर से काउंटिंग शुरू करेंगे, इधर वाली रूट चेन के साथ जाएंगे जहां से हमें एल्किल ग्रुप सबसे पहले पड़ेगा। ठीक है, अब एल्किल ग्रुप में अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमारे पास एक एल्किल ग्रुप है और एक एल्किल ग्रुप यहाँ पे और एक एल्किल ग्रुप यहाँ पे चला गया, तो अब तो हमारे पास क्या हो गए, कई सारे एल्किल ग्रुप जुड़ गए। इसके तीसरे नियम पे अगर हम बात करें तो तीसरा नियम क्या कहता है कि जब किसी कार्बन चेन पे ब्रांच स्ट्रक्चर तो जुड़ गई, चलो ठीक है, सी एच थ्री यहां जुड़ गया, सी टू एच फाइव यहां जुड़ गया, और यहां पे भी क्या है, सी थ्री एच सेवन जुड़ गया। तो अब ये क्या क्या है, ये आपका प्रोपाइल ग्रुप है, ये आपका मिथाइल और ये आपका इथाइल ग्रुप जुड़ जाएगा। तो अब आपके पास प्रोपाइल, इथाइल, मिथाइल तीनों ग्रुप हो गए। अब यहाँ पे नंबरिंग की बात करेंगे तो अब यहाँ पे नंबरिंग कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे नंबरिंग किधर से होगी, इधर से वन टू थ्री तीसरे नंबर कार्बन पे, इधर से वन टू थ्री तीसरे नंबर कार्बन पे, तो तीसरे नंबर कार्बन पे दो फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे जुड़े हुए हैं, तो हम कहाँ से नंबरिंग करेंगे, इधर से one two three four five six, इस तरह से हम क्या करेंगे, नंबरिंग कर लेंगे। अब यहाँ पे देखो जरा, तीसरे नंबर की या चौथे नंबर की हम किसी की बात करें तो ये हमारे पास तीन तीन एल्किल ग्रुप जुड़े हुए हैं। एक, अब जब हम नेमिंग लिखेंगे तो नेमिंग लिखते समय कैसे लिखेंगे इसका नाम, नाम लिखने के लिए यहाँ पे हम प्रेफरेंस चूज करते हैं। जैसे हमारे पास ये है तीन नंबर पे मेथ एम से शुरू होगा, ये है एथ ई से शुरू होगा और ये है प्रोप पी से शुरू होगा। तो जब alkyl group similar kind of इस पे देखने को मिलेंगे तो इनको हम अरेंज करते हैं कहाँ पे, प्रीफिक्स में, कैसे, अल्फाबेटिक ऑर्डर में। देखो कैसे, ये है इथाइल, तो हम क्या क्या लिखेंगे, तीसरे नंबर पे जुड़ा है तो यहाँ पे नंबर लगाएँगे थ्री, और ये क्या हो जाएगा, इथाइल, थ्री इथाइल। अब ई क्लियर हो गया, ई के बाद एम और पी यानी कि प्रोपाइल और मिथाइल, कौन पहले आएगा, एम एन ओ पी, तो पहले एम आएगा, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, थ्री नंबर पे ही मिथाइल जुड़ा हुआ है तो थ्री नंबर पे क्या जोड़ देंगे हम, मिथाइल जोड़ देंगे, तो क्या हो जाएगा, थ्री इथाइल थ्री मिथाइल और फोर नंबर पे क्या है, प्रोपाइल, तो क्या हो जाएगा, फोर प्रोपाइल। अब साथ में क्या है, छह नंबर कार्बन की चेन है, तो छह नंबर को क्या बोलते हैं हम, हेक्स एन। देखो कहीं पे भी डबल बॉन्ड नहीं था तो सीधे सीधे क्या लिख देंगे, हेक्सेन। अगर डबल बॉन्ड होता तो हेक्सीन, ट्रिपल होता तो हेक्साइन। अब इस पे अगर कुछ फंक्शनल ग्रुप जुड़ा होता तो कुछ और लिख देते हम उसकी जगह पे, जो उसके एज अ सफिक्स यूज किया जाता। फंक्शनल ग्रुप के बारे में अभी पढ़ते हैं, अभी हम बात कर लेते हैं इसके फोर्थ लॉ की। अगर हम इसके चौथे नंबर की बात करें, जो नियम कहता है कि अगर एक ही कार्बन पे दो फंक्शनल ग्रुप, लेट एज्यूम करें यहाँ पे क्या जुड़ा हो, सी एच थ्री जुड़ जाए और ये इथाइल हट जाए, ठीक है ना। तो अब इसका जो नाम होगा, नंबरिंग तो यही रहेगी, लेकिन अब देखो तीन ही नंबर पे इसी कार्बन पे दो क्या है, एल्किल ग्रुप जुड़े हुए हैं। तो जब एक ही कार्बन पे दो एल्किल ग्रुप जुड़ जाएँगे तो इनके जो नाम होंगे, ये वाला हिस्सा तो सेम है, चेंज नहीं हुआ है, लेकिन ये क्या हो जाएँगे, एक ही नंबर पे जब जुड़ जाएँगे थ्री और थ्री, तो दो बार हम यहाँ पे क्या लगाएँगे, थ्री कॉमा थ्री और दो बार मिथाइल है इसलिए लिखेंगे क्या, डाई मिथाइल। क्या हो जाएगा, डाई मिथाइल। अब यहाँ पे देखो जरा, अगर दो बार लिखा होगा, टू टाइम्स रिपीट होगा एक ही कार्बन पे, तो कितना लिखेंगे इसके लिए, डाई। अगर तीन बार होगा तो इसके लिए लिखेंगे हम ट्राई, और अगर चार बार रिपीट होगा तो इसके लिए क्या करेंगे हम, टेट्रा। अगर ये पांच हो जाएगा, अब ये मत सोच लेना कि एक ही कार्बन पे पांच कैसे जुड़ सकता है, इस कार्बन पे और इस कार्बन पे मिला के भी जुड़ सकता है, तो three comma three comma three और फोर कॉमा फोर कॉमा, तो ये पेंटा, हेक्सा, हेप्टा, इस तरह से इनके नंबर्स हम ऐड कर सकते हैं। पांच पे क्या हो जाएगा, पेंटा, और छह पे क्या हो जाएगा, हेक्सा। इस तरह से इनके नंबर्स हम बढ़ा सकते हैं। फिर एल्किल ग्रुप के बाद अगर कहीं पे कुछ फंक्शनल ग्रुप जुड़ जाएं, फंक्शनल ग्रुप इनके बारे में हम आपको अगले वीडियो में डिटेल में बताने वाले हैं और इन पे फंक्शनल ग्रुप में कौन से ग्रुप की क्या प्रायोरिटीज होती हैं उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। जैसे हमारे पास कुछ फंक्शनल ग्रुप हैं, alcohol, C O O H, carboxylic acid, ये जब रूट चेन में जुड़ जाते हैं तो जब कार्बन के साथ ये रूट चेन में जुड़ जाएँगे तो हम काउंटिंग कहाँ से प्रेफरेंस करेंगे, इनके प्रेफरेंशियल ऑर्डर के हिसाब से। कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेफरेंस पे होगा उसके हिसाब से इसको हम प्रेफरेंस पे रखेंगे। जैसे यहाँ पे क्या है, सी एच थ्री जुड़ गया, तो अभी तक हम क्या कर रहे थे, मिथाइल की तरफ से गिन रहे थे, लेकिन अब गिनती किधर से करेंगे, फंक्शनल ग्रुप की तरफ से। तो गिनती का नंबर फंक्शनल ग्रुप जुड़ने पे बदल जाएगा, ठीक है ना। फंक्शनल ग्रुप के बाद अगर हम बात करें कुछ कंपाउंड जो डबल और ट्रिपल बॉन्ड के साथ होते हैं, जैसे इसी रूट चेन में कार्बन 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 और यहाँ पे डबल बॉन्ड लगा दिया गया और यहाँ पे आपके मिथाइल ग्रुप जोड़ दिया गया। तो अब देखो यहाँ पे कार्बन नंबर इधर से मिथाइल और यहाँ पे अगर हम बात करें इस पे भी मिथाइल ग्रुप जोड़ दें और यहाँ से हटा दें, ठीक है। तो ये आपका एक तरह से अगर देखेंगे तो वन टू थ्री फोर चार नंबर की रूट चेन तो हुई, लेकिन यहाँ से दूसरे नंबर पे मिथाइल ग्रुप था, तो हम प्रेफरेंस किसको दे सकते थे, मिथाइल ग्रुप को दे सकते थे। लेकिन हम नंबरिंग किधर से करेंगे, इधर से करेंगे, क्योंकि प्रेफरेंस हम किसको देंगे, डबल बॉन्ड को। तो हम यहाँ पे प्रेफरेंस के नंबर्स पे बात करेंगे तो पहले फंक्शनल ग्रुप को, फिर फंक्शनल ग्रुप के ऑर्डर के बिहाफ पे हम डबल और ट्रिपल बॉन्डेड स्ट्रक्चर को प्रेफरेंस पे रखेंगे, ठीक है। तो ये कुछ सिंपल से नियम होते हैं आपको IUPAC के रिलेटेड। अब हम कुछ इनके एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। फंक्शनल ग्रुप जैसे जैसे बताएँगे उनके हम कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। जैसे अगर हम बात करें, एक फॉर्मूला है यहाँ पे लिख दिया गया आपको C H three C H two C H two C H three और यहाँ पे एच हटा के इस पे जोड़ दिया गया सी एच थ्री। अब इसका IUPAC नेम करना होगा तो बहुत आसान सा है, एक दो तीन चार या एक दो तीन चार या फिर एक दो तीन चार। अब चार ही नंबर की चेन बन रही है, लॉन्गेस्ट रूट चेन हमने पता लगा ली। दूसरा नियम हम गिनती किधर से करेंगे, कौन सा ग्रुप जुड़ा हुआ है, एल्किल ग्रुप। अब एल्किल ग्रुप किधर से पास पड़ेगा, इधर से, एक दो, ये क्या दो नंबर कार्बन हो जाएगा। अगर इधर से गिनते वन टू थ्री तो ये तीन नंबर हो जाता ना। तो हम प्रेफरेंस किस पे रखेंगे, इधर से नंबरिंग पे रखेंगे। तो दो नंबर पे कौन जुड़ा हुआ है, मिथाइल, तो इसका क्या नाम हो जाएगा, two methyl one two three four. चार नंबर कार्बन को क्या बोलते हैं, ब्यूट, तो ये क्या हो जाएगा, टू मिथाइल ब्यूटेन। क्या नाम हो जाएगा इसका, टू मिथाइल ब्यूटेन। अभी यहीं पे अगर हम H हटा दें और इस पे डबल बॉन्ड लगा के यहाँ पे लिखते हैं एच टू, तो इसका नाम चेंज हो जाएगा ना। नंबरिंग तो इधर से ही रहेगी, चेंज नहीं होगी।
अगर इधर डबल बॉन्ड लगाएँगे तो नंबरिंग चेंज हो जाएगी, अभी जैसे ये एग्जांपल बताया था। लेकिन यहाँ पे जब बात करेंगे, जैसे इसका अगर नाम करेंगे तो वन टू थ्री फोर, तीन नंबर पे क्या है, इसको लिखेंगे हम three methyl. Methyl group, alkyl group हम पढ़ चुके हैं डिटेल में। यहाँ पे वन टू थ्री, तीन नंबर पे मिथाइल, तो ये चार नंबर हो गया, तो क्या बोलेंगे इसको, ब्यूटेन। और ब्यूटेन की यहाँ पे क्या होगी, जब सिंगल बॉन्ड होती, यहाँ पे क्या है, डबल बॉन्ड, तो इसमें एन की जगह पे डबल बॉन्ड में क्या लगता है, ईन लगता है एज अ सफिक्स। तो क्या नाम हो जाएगा इसका, थ्री मिथाइल ब्यूटीन। आप चाहो तो यहाँ पे ब्यूट वन इन मेंशन कर सकते हो, क्योंकि पहले नंबर पे डबल बॉन्ड लगा हुआ है। एक चीज ये भी ध्यान रखना कि जैसे यहाँ पे है डबल बॉन्ड जिसके साथ शुरू हो रहा होगा, जैसे ये पहले नंबर कार्बन से ही शुरू हो रहा है, हालाँकि है दूसरे पे भी, लेकिन जिससे शुरू हो रहा होगा उसी पे हम नंबर गिनती करते हैं। मतलब यहाँ पे एक से शुरू हो रहा है तो हम वन इन लगाएँगे, ऐसा नहीं करेंगे कि हम दूसरे नंबर से भी देखें कि इधर से देख रहे हैं इधर से भी शुरुआत है। जिस तरफ से डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड जिस कार्बन से शुरू हो रहा होगा उसी कार्बन को हम क्या करेंगे, प्रेफरेंस पे रखते हैं। ठीक है, तो ऐसे ही अगर हम लंबे चेन की बात करें, एक डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड के साथ एक कंपाउंड, इसकी बात करें तो ये हो जाएगा टू मिथाइल ब्यूटीन। अगर इसी तरह यहाँ पे सी एच टू और इसके साथ अगर हम जोड़ दें क्या साथ में सी एच थ्री और ये सी और ट्रिपल बॉन्ड के साथ हम जोड़ दें सी को, तो यहाँ पे कार्बन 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 चारों बॉन्ड कंप्लीट है, यहाँ पे तो और कोई बॉन्ड आएगा नहीं कार्बन के साथ। फिर इसी पे जोड़ दें हम सी एच टू और फिर सी एच और इस पे लगा दें हम क्या सी एच थ्री और इसी कार्बन पे हम एक और सी एच थ्री जोड़ दें। ये हमारे पास क्या है सी एच टू और ये हमने बढ़ा दिया इसको सी एच थ्री कर दिया और यहाँ पे हमने एक और कंपाउंड लगा दिया C two H five. Clear? तो अब देखो काफी लंबी चेन बन के तैयार है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ कार्बन की चेन बन गई। ठीक है, आठ कार्बन की चेन बन गई है। यहाँ से हटा देते हैं सी एच टू, नहीं तो स्ट्रक्चर आपकी रिपीट हो जाएगी। यहाँ पे बात करते हैं आपके सी टू एच फाइव की, सी टू एच फाइव। यहाँ पे देखो अब कितने नंबर की कार्बन की चेन है, आठ नंबर कार्बन की चेन है। अब नंबरिंग किधर से करेंगे, यहाँ से वन टू थ्री, तीसरे नंबर पे ट्रिपल बॉन्ड आ रहा है, इधर से वन टू थ्री तीसरे नंबर पे आ तो रहा है, लेकिन कौन, मिथाइल ग्रुप। चौथे और पाँचवें नंबर पे ट्रिपल बॉन्ड शिफ्ट हो जाएगा। तो हम प्रेफरेंस किसको देंगे, ट्रिपल बॉन्ड को। जब ट्रिपल बॉन्ड को प्रेफरेंस पे रखेंगे तो नंबरिंग किधर से करेंगे, इधर से एक दो तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। अब ये हो गई आपकी आठ नंबर की कार्बन चेन, हमने नंबरिंग डाल दी। अब हम यूज कैसे करेंगे, जैसे अब यहाँ पे एल्किल ग्रुप तो क्या है, एक दो तीन एल्किल ग्रुप जुड़े हुए हैं और ये तो डबल टाइम्स है। तो पहले क्या है, ये है कौन सा ग्रुप, सी टू, दो कार्बन इथाइल। ये कितना है, एक कार्बन मिथाइल। ये भी क्या है, मिथाइल। और कितने नंबर पे जुड़ा हुआ है ये, सिक्स नंबर पे। तो हम नंबरिंग की अगर बात करें तो पांचवें नंबर पे अल्फाबेटिक ऑर्डर ई पहले आएगा, तो क्या हो जाएगा, फाइव इथाइल। क्या नाम हो जाएगा इसका, फाइव इथाइल। और छठवें नंबर पे कौन जुड़ा हुआ है, दो मिथाइल ग्रुप जुड़े हुए हैं। क्या लिखेंगे, सिक्स कामा सिक्स। यहाँ पे ये ध्यान देना, कॉमा लगाएंगे हम सिक्स कॉमा सिक्स, क्योंकि दो बार लिखा हुआ है मिथाइल छठवें नंबर पे, और दो बार लिखने होने की वजह से इसका नाम रखेंगे क्या, डाई मिथाइल। क्या नाम हो जाएगा इसका, डाई मिथाइल। अब आठ नंबर कार्बन की चेन है, क्या बोलेंगे इसको, ऑक्ट। ऑक्टेन पूरा नहीं लिखेंगे क्योंकि एन कहां लगेगा, सिंगल बॉन्ड में, लेकिन यहाँ पे तो ट्रिपल बॉन्ड है ना, और ट्रिपल बॉन्ड में ट्रिपल बॉन्ड जो लगा हुआ है वो पहले नंबर पे ना लग के कितने नंबर पे शुरुआत हो रहा है, तीसरे नंबर पे। देखो चौथे पे नहीं, तीसरा लिखेंगे। तो जब हम यहाँ पे लिखेंगे क्या, थ्री वाई एन ई, तो इसका क्या नाम हो जाएगा, five ethyl six comma six di methyl oct three yne. ये इसका क्या हो जाएगा, IUPAC नेम हो जाएगा। इस तरह के कई सारे IUPAC नेम आपकी बुक में मेंशन किए गए होंगे, काफ़ी सारे प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अगर कुछ डाउट लगता है या किसी ऐसी स्ट्रक्चर में आपको समस्या हो रही है जो आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, तो नीचे हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इंस्टाग्राम आईडी का लिंक दिया गया है, वहाँ पे आप क्वेश्चन या स्क्रीनशॉट, आपके पास कोई पिक्चर है, फोटो है, तो वहाँ पे आप भेज सकते हैं। आज IUPAC में इतना ही।